मद्य परदेश के धार जिला में भोज होस्पिटल में सीविल सर्जन पद पर पदस्त डॉक्टर महेश बोरासी पर उनिके पडोसी ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि डॉक्टर ने हमारी जगह पर अभैत कपजा कर रखा है जिसको लेकर हम लगातार शिकायत भी कर रहे हैं मगर डॉक्टर बड़े पद पर होने की वज़े से हमें न्याई नहीं मिल पा रहा है आपको बता दे कि धार भोज होस्पिटल में पधत सीविल सर्जन डॉक्टर महेश बोरासी का नाता हमेशा ही विवादों से रहा है फिर चाहे अस्पताल में मरीजों से हो या फिर परिजनों से इस बार तो बोरासी के पडोस में रहने वाली महीला ने पतरकारों की प्रैसवारता कर बताया कि उनका गरीब परिवार है और उनकी पास की जगया पर डॉक्टर और उनके परिजनों ने अवैद कर कपजा कर लिया है जिसकी हम कई बार नगरपाली का और S.P. कारियाले तथा जन सुनवाई में शिकायत कर चुके हैं मगर डॉक्टर उच्पद पर होने से हमें न्याई नहीं मिल रहा है महीला ने कहा कि डॉक्टर से ना सिर्फ हम बल्कि आसपास के लोग भी परिशान है अगर मेडिया के माधम से हमें न्याई नहीं मिला तो हम भूख हरताल करेंगे और क्या कुछ कहा डॉक्टर बोरैसी की पडोसी महीला ने आप भी सुनिये और हवा भी नहीं आती ठीक से ना उजाला था पुरा समय मुझे लाइड जला के रहना करेंगे मैंने नगर पालिका में स्यों मोगे करी है एच्डियम में खड़ी हो गई जन सुनवाई में करी है अब तक तो मुझे कुछ भी ना पता चला है कि यह कर दिया कि वह पट्ची लेट्रिंग के बना रखी पीछे पीछे ना वह इंटी बोरासी ने कच्छी लेट्रिंग बनवाई यह उसका बाई सोरभ बोरासी बोजा अस्पिटिल में डक्टर है इतनी लड़ाई होने के बाद भी और इनी से पुछली जाती कितना मतलब गंदगी भी बहुत होती बदभू भी बहुत आती और गेड़े भी बहुत है क्या चाहते हैं मैं तो बस ही चाहते हूं कि मुझे इंसाब जिया जाओ और मेरे घर के सामने कि यह दिवा लटाई जाए जाए अतिकरमान अटाया जापुरा क्या तकलीब हती है है कच्छी लेटिंग रहा जिए विया जाए धीकरमण में बना है परेशन ही बहुत आती है क्या चाहते हैं? इसे ही लेटेस्ट रबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद